ये देखिए गाइस, प्याज के स्टफ पकौड़े जो कि बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी हैं और ये एकदम यम्मी लगेंगे। ऐसे पकौड़े आपने क्रिस्पी खाए नहीं होंगे, पकौड़े बहुत खाए होंगे लेकिन इस तरह से नहीं खाए होंगे। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बने हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए, आज दिन है मंगलवार, इस वजह से हम ज़्यादा नहीं बनाएंगे, सिर्फ दो दो प्याज से बनाएंगे pyaz ke pakore, जो कि बच्चे बच्चों को खाने के लिए बनाएंगे, क्योंकि मंगलवार को हमारे यहाँ बड़े लोग नहीं खाते हैं प्याज, तो इस वजह से। तो ये देखिए इस तरह से ऊपर का छिलका सब हटा देंगे अच्छे से और एकदम चिकना चिकना सा प्याज कर लेंगे स्मूथ। ये देखिए इस तरह से, और इस तरह से हम इस तरह से कट कर देंगे। देखिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे हम इसमें, सिर्फ हम आप लोगों को दिखाएंगे। तो सीधा साधा प्याज लेना है, एकदम गोल मटोल जैसे ये सारे प्याज हैं। तो इसकी आँख को ऊपर के निकाल देना है। ये देखिए हमने आँख को निकाल दिया है और इस तरह से हमको इसके पेटल्स अलग करने हैं। ये देख सकते हैं, नेल्स की सहायता से हल्के हाथों से अलग करना है, जिससे कि ये बिल्कुल टूटे नहीं। ये देखिए इसी तरह से हम सारे निकाल करके रख लेंगे। तो ये देखिए जो ये छोटे छोटे टुकड़े बचे हैं, तो इनको इनमें पेटल्स बड़े नहीं निकलेंगे, छोटे छोटे निकलेंगे और अगर निकाला तो टूट भी जाएंगे, तो इसलिए इनको हम आगे सब्जी वगैरह में ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से पेटल्स निकल कर मिक्स मिल गए हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। तो गाइस ये देखिए हमने ले लिया है बेसन थोड़ा सा, क्योंकि हम थोड़े से पकौड़े बनाने जा रहे हैं। हल्का पानी डालते हुए हम इसको घोल लेंगे। देखिए सेमी थिक घोलना है, यानी बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं घोलना है। तो इसी तरह से जैसे हम पकौड़ों के लिए बनाते हैं बेसन, उसी तरह से हम घोल लेंगे, जैसे कि लंग्स भी ना पड़े और अच्छे से घुल जाए हमारा। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल लंग्स फ्री घोलना है। अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डालेंगे, थोड़े से ऐड कर रहे हैं, तीखा आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा क्योंकि बच्चों के हिसाब से हम बना रहे हैं। तो ये देख सकते हैं थोड़ा सा हम डालेंगे चाट मसाला और ये है मिर्च पाउडर। देखिए जो हमने मसाला वाला नमक बना करके रखा था, बस वही हम ऐड कर देंगे। इसमें हींग, जीरा, सारे मसाले इसमें ऐड हैं, तो हम यही सिर्फ डाल देंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है हम बाहर गए थे शादी में, तो शादी से आए हैं तो थोड़ा सा चीज़ें बहुत अस्त व्यस्त होती हैं, तो जो चीज़ें हमें मिली उन्हीं से हम सिंपल सा नाश्ता बना रहे हैं। अगर आपके पास मसाला नमक नहीं है तो आप धनिया पाउडर, ज़ीरा, ये सारे पाउडर्स डाल सकते हैं, ग्रीन हींग वगैरह। तो हमारे नमक में वो सब था तो इस वजह से हमने डाल दिया। ये हमने थोड़े से दो आलू ले लिए हैं, उनको हमने मैश कर लिया है और ये देखिए हरी धनिया इस पर हम कट करके डाल देंगे इस तरह से। तो इसको भी थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। ये देखिए हम डाल रहे हैं वही अपना मसाला नमक स्वाद देने के लिए इसको। और ये देखिए गरम मसाला, चाट मसाला।
आप इसमें और भी चीज़ जैसे चिली फ्लेक्स वगैरह डाल सकते हैं। तो देखिए हमने मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद में हमको इस तरह से अपने एक एक पैटल्स में अपने आलू के जो ये भरते को, मसाले को हमने फिल करना है। देखिए इसको भरते को आप, जो आलू का ये भरता है, बैटर है, इसको आप फ्राई करके भी बना सकते हैं, मगर हमने सिंपल तरीके से बताया, फ्राई नहीं किया है। आगे दिखाएंगे हम कि हमें कैसे करना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने करके बंद कर दिया है अच्छे से। ये देखिए बंद हो गया, बिल्कुल कवर हो गया। तो इसी तरह से हम सारे के सारे बना करके रख लेंगे। तो ये देखिए सारे बनकर तैयार हैं। कोशिश ये करिए कि ये पेटल्स टूटे नहीं, बिना टूटे ही पेटल्स को हम बनाएं। तो ये देखिए बेसन हमारा थिक हो गया है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, एक स्पून के करीब, और इसको हम मिक्स करेंगे। इसमें आप हींग, जीरा ये सब डाल सकते हैं। हमने सिंपल सा बनाया है, तो आप, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा अच्छे से हो गया है। तो इसको हमने एक सार कर लिया क्योंकि बैटर है थोड़ा सा और बर्तन है बड़ा, इस वजह से ऐसे कर लिया। तो ये देखिए सारे लोगों ने आप लोगों को दिखाया होगा कि इसी तरह से बनाते हैं, बस गोला बना लिया। और हम थोड़ा सा इसमें क्रंच और क्रिस्पनेस बढ़ाने के लिए ये हमने अपने रस के कुछ टूटे हुए रखे थे पार्टिकल्स, यानी रस का चूरा बचता है जो सूखी ब्रेड का, तो उसको हम उसमें लपेट के रखते जाएंगे, फिर फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ बेसन लगाकर ही पका सकते हैं, जैसे नॉर्मल पकौड़े बनते हैं उसी तरह से। तो हमने थोड़ा सा इसको न्यू ट्रिक दिया है लुकिंग, जिससे कि अच्छे भी लगेंगे। तो इनको हमने थोड़ा सा कर दिया। और ये जो बैटर बचा है इसके हम प्याज के पकौड़े बना लेंगे, क्योंकि जो प्याज बचा रखा था उसको भी इसमें डाल करके पकौड़े बन जाएंगे। तो ये देखिए हमारा ऑयल हो चुका है पहले से ही, तो इसको हम डाल देंगे। बहुत तेज़ फ्लेम ना हो, नहीं होनी चाहिए, ना बहुत धीमी फ्लेम होनी चाहिए, मीडियम फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे। एक बात और, कढ़ाई अढ़ाई आप देख रहे होंगे तो गंदी लग रही होगी, बट वही है ना कि हम बाहर गए थे तो बर्तन रखने पर थोड़ा सा हो जाते हैं ना गंदे, क्योंकि आयरन की है कढ़ाई इसलिए। तो इसी तरह से हम इसे पकाएंगे। अभी हम बिल्कुल टच नहीं करेंगे, करीबन एक मिनट तक नहीं टच करेंगे। देखिए एक मिनट हो चुका है, तो इस पर हल्की सी लेयर आ चुकी है पकने की, क्रिस्पीनेस की। तो इस तरह से हल्के हाथों से स्पून या स्पैचुला से हल्का रोटेट करेंगे, जिससे कि हर तरफ ये कुक हो जाए अच्छे से। तो ये देख सकते हैं बहुत हल्के हाथों से हम कर रहे हैं। ये खाने में गाइस बहुत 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 टेस्टी लगते हैं। जो इसके अंदर की स्टफिंग है वो भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए इस तरह से हमारे हो चुके हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, निकाल करके अलग पेपर पर, पेपर या टिश्यू पेपर किसी चीज़ पर रख लेंगे। तो हमने प्लेट पर निकाल कर रख लिया है।
तो इसी तरह से सारे निकाल कर रख लेंगे। ये देखिए सारे के सारे बन चुके हैं, कितना अच्छा सा कलर आया है और कितना अच्छा टेक्सचर आया है, एक भी खुला नहीं है। और वो जो बैटर बचा था उसकी हम बना लेंगे पकौड़ियाँ, जो कि बच्चे खा लेंगे। ये देखिए, तो इसको भी हम तल लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से। तो आप देखिए बन करके हमारा तैयार है यम्मी टेस्टी नाश्ता। सर्व करते हैं इसको। तो ये देखिए सर्व कर दिया है हमने अपना हरी मिर्च के साथ। आप लोग जैसे खाना पसंद करें उस तरह से इसे सर्व करें। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो आपको तो please like, subscribe and share करें और बच्चों से ज़रूर पूछें और आप भी कमेंट बताएं हमको कि हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Bye bye.